हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल है आप लोगों के? तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Mutton Kofta Curry बनाने की रेसिपी। और इस रेसिपी के जो हैं वो दो स्टेप हैं। फर्स्ट स्टेप में हमें तैयार करना होता है meat ball, जिसे हम कोफ्ता कहते हैं, और दूसरे स्टेप में हमें तैयार करनी होती है इसकी ग्रेवी। और ये जो कोफ्ते हैं ना, ये बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं, मॉइस्ट होते हैं और बिल्कुल भी टूटते नहीं हैं। तो आइए देखते हैं इस मज़ेदार से Kofta Curry की रेसिपी। सबसे पहले हम meat balls तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम्स यानी आधा किलो मटन का कीमा। और इन कीमों में बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। आप इसे अच्छे से वॉश करके एक स्ट्रेनर पे रख दें ताकि इसमें जितना भी एक्सेस वाटर है वो सारा स्ट्रेन हो जाए। अगर कीमों में पानी रहा तो फिर आपके कोफ्ते बनेंगे नहीं, बिखर जाएंगे, टूट जाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि कीमे में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अब इस कीमे को हम ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सी के जार में। अब हम इसमें birista डालेंगे। यहाँ पर मैंने 1 cup birista लिया है, इसे हम इस मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। 4 से 5 हरी मिर्च का पेस्ट लिया है मैंने, आप मिर्चें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। 1 टेबलस्पून हम इसमें नारियल का पाउडर डालेंगे, जिसे डेसिकेटेड coconut powder भी कहते हैं, सूखे नारियल का पाउडर। यहाँ पर मैंने कुछ पाउडर्ड मसाले लिए हैं, इसे भी हम डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है 1 teaspoon garam masala powder, 1 teaspoon ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून amchur powder. इन पाउडर्स को भी हम ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सी के जार में। ये जो भुनी हुई चने की दाल मिलती है ना मार्केट में, जिसे दलिया भी कहते हैं, इसका हमने पाउडर बना लिया है। ये 2 टेबलस्पून है, इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैंने आधा प्याज लिया है, आधे प्याज को इस तरह से रफली चॉप कर लिया है, इसे भी हम ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून mustard oil यानी सरसों का तेल। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो फिर आप नॉर्मल रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो बटर भी इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें 2 टेबलस्पून दही ऐड करेंगे। नमक ऐड करेंगे हम 1 टीस्पून। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से धनिए के पत्ते और इसे हमें बिल्कुल बारीक पीस लेना है, बिल्कुल फाइन हम इसे पीस लेंगे। तो meat ball यानी कोफ्ते का जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं meat ball बना लेते हैं। तो meat ball बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर लें और उसे अच्छे से रब कर लें। थोड़ा सा कीमे का हम पोर्शन ले लेंगे। अगर आपको meat ball बड़े बनाना है तो आप ज़्यादा पोर्शन लें और अगर आपको छोटे बनाना है तो फिर आप कम पोर्शन लें। मैं यहाँ पर दरमियानी साइज़ के meat balls बना रही हूँ। Meat balls आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, आपको बड़ा पसंद है या फिर छोटा। इस तरह से हम हाथों की मदद से इसे अच्छे से गोल कर करके बना लेंगे। इसे आपको अच्छे से प्रेस कर करके बना लेना है, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर meat balls जो हैं वो रेडी हो गए हैं। अब हम ऐसे ही सारे meat balls जो हैं वो रेडी कर लेंगे।
तो यहाँ पर जो सारे meat बॉल्स हैं वो रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें एक साइड में रखते हैं और चलते हैं इनकी करी बनाने के प्रोसेस में। तो करी बनाने के लिए सबसे पहले हमें birista तैयार करना होगा। तो मैंने टोटल दो प्याज की birista बनाई थी। एक प्याज की birista मैंने कोफ्तों में डाल दी और ये बची हुई एक प्याज की birista है। अब हम इसे जो है वो पीस लेंगे, बहुत ही अच्छा सा इस फाइन इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब एक पैन में हम ऑयल डालेंगे हाफ कप तक। ये वही ऑयल है जिसमें हमने birista फ्राई किया था। ऑयल जब हमारा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ होल स्पाइसेस। मैंने यहाँ पर लिया है एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक बादियान का फूल, दो छोटी इलायची और तीन हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को मैंने बीच में से स्लिट कर लिया है। हरी मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। और इन मसालों को हमें कुछ सेकेंड्स के लिए सौते कर लेना है। कुछ सेकंड्स के बाद जब इन मसालों का फ्लेवर ऑयल में अच्छे से रिलीज़ हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज। इसे मैंने ऑमलेट कट कर लिया है। अगर आप ये नहीं डालना चाहते तो ना डालें, क्योंकि हम इसमें birista तो डाल ही रहे हैं, लेकिन ये प्याज डालने से क्या होता है, जो हमारी करी का फ्लेवर है वो और भी बढ़ जाता है, बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है। इसे हमें हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे। तो प्याज को फ्राई करते हुए एक मिनट हो चुके हैं। प्याज जो है वो हल्की गोल्डन हो चुकी है। बहुत ज़्यादा हमें इसे गोल्डन नहीं करना है, हल्का गोल्डन ही हम इसे करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ पाउडर्ड मसाले। तो मैंने यहाँ पर लिया है वन एंड हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून garam masala powder, one teaspoon नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें, और वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर। इन मसालों को हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर, ताकि जो इनका कच्चापन है, रॉ स्मेल है, वो दूर हो जाए। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे तकरीबन टू टेबल स्पून के अराउंड, ताकि जो मसाले हैं वो जले ना। और अब हम इन मसालों को कवर करके दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुके हैं मसालों को भूनते हुए। बहुत ही अच्छे से जो मसाले हैं वो भुन चुके हैं। अब हम इसमें शामिल करेंगे birista का पेस्ट जो हमने बनाकर रखा था। इसी में मैंने वन टेबलस्पून तक अदरक लहसुन का पेस्ट भी मिक्स किया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे थ्री टेबलस्पून तक दही। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम कवर करके मीडियम टू लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं मसालों को भूनते हुए। मसाले बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, ऑयल भी ऊपर सरफेस पर आ गया है। अब हम एक बार इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप तक पानी। पानी हमें इसमें थोड़ा ही ऐड करना है, बहुत ज़्यादा हम इसमें पानी नहीं ऐड करेंगे क्योंकि जो कोफ्ते की करी है उसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डलता है। तो हम इसमें हाफ कप तक पानी ऐड कर लेंगे। अब हम इसे कवर करके एक उबाल आने देंगे। तो मिलते हैं एक उबाल आने के बाद। तो यहाँ पर करी में जो है वो एक उबाल आ गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छी हमारी जो करी है वो बनकर तैयार हुई है। अब इस करी में हम एक एक करके जो सारे कोफ्ते हैं उसे ड्रॉप करते जाएंगे। बहुत ही आराम से और एहतियात से आपको सारे कोफ्तों को करी में जो है वो ड्रॉप कर देना है।
तो सारे कोफ्तों को हमने ड्रॉप कर दिया है करी में। कोफ्ते डालने के बाद आपको चम्मच बिल्कुल नहीं चलाना है। अगर आपको कोफ्तों को सेटल करना है तो एक बार आप इसे शेक कर लें तो कोफ्ते जो हैं वो सेटल हो जाएंगे। चम्मच बिल्कुल भी नहीं चलाना है। अब हम इसे एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाएंगे। एक मिनट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम जो है वो लो कर देंगे और इसे कवर करके 12 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे। तो 15 मिनट हो चुके हैं इन कोफ्तों को पकते हुए। इनकी जो खुशबू है वो पूरे घर में फैल गई है। इतनी मज़े के ये जो कोफ्ते हैं वो बनकर तैयार हुए हैं। अब हम इस पर स्प्रिंकल कर देंगे थोड़े से धनिए के पत्ते और गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप इन कोफ्तों को सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म रोटी और पराठों के साथ। यहाँ पर मैं आपको एक कोफ्ता जो है वो कट करके दिखाती हूँ कि ये कोफ्ते जो हैं वो कितने ज़्यादा जूसी, सॉफ्ट और मॉइस्ट बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही मज़े के लगते हैं ये कोफ्ते। इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपके यहाँ कोई गेस्ट आ रहे हैं तो इसे आप अपने मेन्यू में ज़रूर शामिल कीजिएगा। सबको इस कोफ्ते की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।